नमस्कार दोस्तों, मैं मेघा और चलिए दोस्तों आज मैं आपको कुछ दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये जो आप ढेर सारे फूल देख रहे हैं, इतनी अच्छी ब्लूमिंग देख रहे हैं। ये सारा जो दे, देख रहे हैं आप, ये सारा वेस्ट मटेरियल में मैंने जो है प्लांट लगाए हैं। दोस्तों कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, बहुत बड़ी वीडियो नहीं है, लेकिन कुछ बातें आपको बताना चाहूँगी कि मैं किस तरह से अपने प्लांट जो है ग्रो करती हूँ। ये देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी हेवी ब्लूमिंग हो रही है, कितने सुंदर रंग बिरंगे फूल खिल रहे हैं। तो ये सारे प्लांट जो है मेरे अपने आप से ग्रो हुए थे और मुझे इनको हटाने का बिल्कुल भी मन नहीं था। ये देखिए दोस्तों, हर प्लांटर में जो है इनका और बहुत सारे ऐसे प्लांट है जो बीज से फटाफट से ग्रो हो जाते हैं, तो ग्रो हो रहे थे, तो मैंने सोचा कि थोड़ा वेस्ट का यूज़ कर लिया जाए। और दोस्तों पॉलीथीन वगैरह जो हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा यूज की जाती है सभी जगह पर, तो मैंने उनमें जो है अपने प्लांट को लगा दिया। ये सारे वन के जी एक किलो जो सामान आता है वही पॉलीथीन है। और देखिए दोस्तों, मैंने इनमें एक एक मुट्ठी, सिर्फ एक एक मुट्ठी जो है मिट्टी यूज़ की है और सारा जो वेस्ट किचन का वेस्ट मटेरियल आता है वो सारा मैंने भरकर और एक मुट्ठी जो है मिट्टी इनमें डालकर ये सारे प्लांट रिपोर्ट कर दिए थे। इतनी अच्छी फ्लावरिंग होगी मुझे भी विश्वास नहीं था, क्योंकि दोस्तों इतनी हेवी ब्लूमिंग हो रही है इन छोटे-छोटे से प्लांटर में, तो बहुत अच्छा लग रहा है। और बड़े गमलों में तो मैं हमेशा से ही वेस्ट मटेरियल का यूज़ करती आई हूँ, क्योंकि इसमें अच्छे से जो है डिकम्पोस्ट हो जाता है सारा मटेरियल। लेकिन छोटे-छोटे पॉलीथीन में भी आप इस तरह से जो है पौधे लगा सकते हैं और जब ये प्लांट ख़त्म हो जाए तो आप इस मिट्टी को वापस से जो है यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों डबल काम हो रहा है हमारे। और यहाँ पर भी मैंने जो वेस्ट मटेरियल था, सारे सूखी पत्तियाँ, किचन वेस्ट, इनको थर्माकोल के डब्बों में भर दिया था। और ये जो आप करेले की बेल देख रहे हैं, ये भी वैसे ही हमारे यहाँ सब्जी बनी थी, तो मैंने सूखे बीज निकले थे, डाल दिए थे। बहुत सारे बीज थे, लेकिन एक दो प्लांट निकल आए हैं। ये यहाँ पर जो विनका आप देख रहे हैं, ये भी अपने आप से ग्रो हुए थे। पिछले साल के जो मेरे प्लांट थे वो सूख रखे, सूख गए थे, हाइब्रिड लगभग सूख जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं साल दो साल में। तो नए बीज से नए प्लांट तैयार हो गए, तो मैंने सारे ही रिपोर्ट कर दिए हैं, छोटे-छोटे पॉलीथीन, बॉटल्स वगैरह और जो भी वेस्ट होता है, मैंने सभी चीज़ों को यूज़ करके जो है अपना ये गार्डन तैयार कर लिया है। और देखिए दोस्तों, जब इतने अच्छे फ्लावरिंग होती है तो बहुत अच्छा लगता है। और जो पॉलीथीन वगैरह है वो सभी जानते हैं कि बहुत हानिकारक होती है वातावरण के लिए, तो थोड़ा उनका यूज़ कर लेते हैं। और बॉटल्स वगैरह का भी यूज़ कर लेते हैं। ये देखिए छोटे छोटे बॉटल्स में कितने सुंदर फूल खिल रहे हैं। ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये तेल के जार वैसे ही फेंक दिए जाते हैं। तो मैंने कबाड़ से उठाकर इनको, इनमें जो है प्लांट लगा दिए हैं। तो न ही मैंने बीज ख़रीदे हैं, न प्लांट ख़रीदे हैं। कटिंग वगैरह से धीरे धीरे प्लांट चलते जा रहे हैं और बहुत बड़ा ये प्लांट का परिवार मेरे बन चुका है। बहुत सारे प्लांट मैंने लगा दिए हैं और सारा वेस्ट मटेरियल है। तो दोस्तों, बहुत सुंदर तरीके से आप अपने प्लांट लगा सकते हैं और इतनी हेल्प करते हैं ये प्लांट हमारी। इनमें, इन छोटे छोटे प्लांटर में भी इतने अच्छे से ग्रो करके ये हमें हेल्प ही कर रहे हैं। तो ज़रूर प्लांट लगाइए बार बार बोलती हूँ, हर वीडियो में बोलती हूँ कि छोटे ही सही लेकिन प्लांट हमारे घर में होने चाहिए। जब ये फूल खिलते हैं तो बहुत ही सुंदर लगते हैं और हमारा मन जो है खुश रहता है। तो अपने आप के लिए ही आप लगा दीजिए, लेकिन पौधे ज़रूर लगाइए। देखिए टूटे फूटे टब में, टूटे फूटे छोटे छोटे डब्बों में वैसे भी हम ड्रेनेज बनाते ही हैं तो ड्रेनेज बनाने की ज़रूरत नहीं होती है और हम इनमें जो है प्लांट लगा सकते हैं। जब सुंदर फूल खिलते हैं तो बहुत प्यारे लगते हैं और दोस्तों, इन चीज़ों का यूज़ करके हम प्रकृति के साथ एक अच्छा मैसेज दे सकते हैं कि वेस्ट मटेरियल्स का यूज़ करके। धन्यवाद दोस्तों।